नमस्कर दोस्तों ऑशո्प इमिंटर ट्रेնग्स में आप सभी का स्वागत हैं आज के इमिंटर ट्रेंटिंग सेशन के अंदर हम जानने वाले हैं कि इमिंटर कियोष को पोडल के माधियम से विद्वा पैंशन के लिए आफ्याद किस परकार से क्या चाह सकता है तो इसके बा प्रकार की complete जानकारी अज़की इस वीडियो में देने वाला हूं तो दोस्तों वीडियो के साथ अंतक बने रहे वीडियो complete देगे जिससे कि आपको complete जानकारी मिल पाएगी और आप समझ पाएगे कि विजवा पेंचन का आवजन करने का process क्या रहता है तो दोस्तों वीडियो दोस्तों हम जानते हैं कि कि इस परकार से आवजन किया जा सकता है तो कभी भी आपके इमित्र पे कोई ऐसा customer आ जाए जिसके कि विजवा पेंचन का online forum पिलब करना है इमित्र से तो सबसे पहला काम आपका होगा कि आप ये देखेंगे कि जो विजवा पेंचन के लिए आव उसके बाद जन अधारकार के अंदर से उसका नाम डिलीट कर लेंगे जन अधारकार से नाम डिलीट किस परकार से किया जाता है तो वह हमने complete detail में मैंने बताया था कि जन अधारकार का अंदर से नाम डिलीट किस परकार से किया जाता है तो इसके लिए पहले ही वीडियो बन करेंगे अप्डेट के अंदर क्या-क्या अप्डेट करना हूँ आपको विश्यस दियान तरखना है पहले पहले हैं कि उसके अंदर विवाहिग लिका हुआ होगा तो सबसे पहले जो विवाहिग स्टेटस हैं उसकी जगे विदवा स्टेटस अपको अपडेट कर लेना है पहला काम आप ये करेंगे अपडेट के अंदर दूसरा अपडेट है दूस्तो उसका खुद का नाम उसके पिता का नाम, उसके माता जी का नाम और दोस्तो उसकी जनम दिनाम को आप बिल्कुल सही कर लेंगे अगर कोई भी उसके अंदर कमी है और जाती भी बिल्कुल सही पिलप कर लेंगे यहाँ पे जाती का पिलप करना भी अनिवारी है क्योंकि जाती की category के अनुसारी वहां पे pension मिलती है तो जाती भी आप वहां पे update कर लेंगे यहां तक आपका काम complete हो गया उसके बाद दोस्तों अगर उसके mobile phone number जन अधार कार्ड के साथ link नहीं है तो वह भी link कर लेंगे इसके अलावा दोस्तों बैंक खाता संक्या जो की जिसके अंदर वह चाती है कि उसकी pension आए तो वह बैंक खाता संक्या जन अधार कार्ड के अंदर update कर लेंगे अगर पहले से update है तो कोई बात नहीं लेकिन अकर update नहीं है तो वह भी आप update कर लेंगे तो दोस्तों इस परकार के complete शुदार हो गए उसके बाद आप सुदार के लिए आवजन कर लेंगे और अवजन समिट हो जाएगा तो यह सभी सुदार करने आपके अनिवारियों के second काम आप यह करेंगे दोस्तों थर्ड काम यहां पे होता है कि आपने पहला काम किया उसके पदी का नाम डिलीट कर लि किया उसके बाद दोस्तों सुदार किस प्रकार से किया ज़ाथ उसके बारेम पहले ही वीडियो बनावा इसी वीडियो के निचे में आपको लिंक भी दे दुंगा तो उस वीडियो को भी एक बार आप देख लेए यहां तक आपका काम क्मप्लीट होगे उसके बाद थर्ड गाम होता है document upload दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है कि जंद का अधारकाड के अंदर सभी original document scan करके upload करने हैं तो दोस्तों सबसे पहले आप जाएंगे document upload के उपर उसके बाद उसको open करेंगे उसके बाद आप देखेंगे कि कौन-कौन document upload है और कौन-कौन से document upload नहीं है जो document upload है उसका कोई बात नहीं आप देख लेंगे कि वह original है या फिर photocopy upload है तो एक एक करके सभी document original scan करके वहां पर मांगे जा रहे हैं वह सभी के सभी document आप upload कर लेंगे उसके बाद दोस्तों आपका अगला काम होगा कि आपको इंतजार करना होगा कि जब तक कि वह जो आपने आवजन किया है नाम delete के लिए और सुधार के लिए उसका अनुलिपिक करण सफलता पूरक नहीं हो जाता इसके अलाओ जो नाम करने के लिए वह पूरक नहीं हो जाता तो उसके बाद आप कुछे किनों बाद आप status देखेंगे status के अंदर यह बताएगा कि आपने जो आवजन किया था उसका अनुलिपिक करार हो गया है वीडियो आपडेट हो गया है इसके अलाओ जो नाम करना था वो भी कड़ गया तो status कि इस प्रकार से किया जाता है यहां तक आपका काम complete हो चुका है उसके बाद दोस्तों जैसी अनुलिपिक करण हो चुका है उसके बाद आप उसको वापिस बुलवाएंगे अपने इमित्र पर उसको कहेंगे कि आपना जन अधार कार्ड लेके आएगी जो विद्वा महिला है उसके बाद आप उसका online आवजन पॉरम समिट कर लेंगे online आवजन पॉरम किस प्रकार से समिट किया जाता है वहीं दोस्तों सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों आपका अगला काम होगा आप search के अंदर टाइप करेंगे जैसे ही दोस्तों आप HJE टाइप करेंगे सभी सर्विस दिखाई देगी आप HJE apply for the pension registration pension आवजन यहां पर देख सकते हैंच जैए पैंशन आवजन इस सर्विस का सेयंद करेंगे उक्के बटन दबाएंगे उक्के बटन दबाते ही आप pension विबाग के पोडल पे आ जाएंग उसके बाद दोस्तों यहां पे जिसका pension का आवजन करना है विद्वा pension का उसके दोस्तों यहां पे जन अधरकार संक्या आप दर्ज कर लेंगे जन अधरकार संक्या दर्ज करने के बाद आप सर्च पे क्लिक करेंगे जैसे ही सर्च पे क्लिक करेंगे परिवार के सदस्य दि क्लिक करेंगे और पेंचनर का एमाउंट भी आपको दिखाने लग जाएगा तो आगे वाले पॉइंटर पे क्लिक करेंगे उसके बाद यहां पे क्लिक कर लेंगे उसके बाद दोस्तों पेंचनर का जो फिंगर्पिंट है वो बायोमेट्रिक मसीन पे लगा के कैपसर बायो प पर सयन कर लेंगे इसके बाद दूसरी डिटेल की भी जास कर लेंगे बिल्कुल सही है या फिर नहीं तो एक बार आपको जास करना यहां पर अनिवारी होगा इसके अलाब दूस्तों कर आप साय तो मुबल फोन नमर भी यहां से अपडेट कर सकते हैं उसके बाद अंत में के बटन आप दबा देंगे उसके बाद दोस्तों आप क्लिक करेंगे बैंक डिटेल के उपर बैंक डिटेल पर क्लिक करने के बाद दोस्तों जो जन्ना दरकार्ट के साथ बैंक खाता लिंक है वो दिखाई दिने लग जाएगा अगर नहीं लगता तो दोस्तों आप आप आ आटालेजा से कम है फिर द्रम ले लेंगे उसके बाद I agree करके अपडेट पे क्लिक कर लेंगे अपडेट पे क्लिक करने के बाद अपडेट सक्सेस्पुल ही हो जाएगा फिर OK बटन दबाएंगे उसके बाद क्लिक करेंगे उसके बाद दो आप वापिस याँ अपड瞼 केशन पर जाएंगे मिल्लेट अधिल रे डिटन पर क्लिक कर चकते हैं। उसके बाद जोस्तों कियोस पे जाएंगे फिर इमिटर प्रक्रेया पूर्च के सब्सक्राइब लग जाएगा और यहां पर शुर्ण दिखाई देने लगंगी। किसी कारणा स्वापिस लोटाए जाता है तो डिवेस्ट अपलीकेशन पर आपको दिखाई देने लग जाता है तो यह तरीका था ओनलाइन आवजन पौरम समिट करने का एक बार आपका आवजन पौरम सुमिट हो गया है उसके बार समझे अधिकारी इसकी जास करेगा कि जो को आपने ऑफ़ ini किया हैं वह बिल्कुल सई है या भी नहीं उसको लगता है कि आपने किया बिल्कुल सद्दिशन Southeast हो जाएगा अप्रूफ होने बद आप इस प्रका справकर से देखेंगे इसके अलावा तो कोई भी आपको कोई भी जानकारी की जुरूत है तो इसके बारे में भी पहले ही वीडियो बने हुए उनके लिंक भी मैं इसी वीडियो के नीचे आपको